हरियाणा और पंजाब को जोड़ने वाले शंभू बॉर्डर पर कोहराम मचा हुआ है। किसानों के दिल्ली चलो के ऐलान के बाद भारी संख्या में पुलिस की तैनाती और बैरिकेडिंग की गई थी। इसके बावजूद हजारों की संख्या में किसान शंभू बॉर्डर पहुंचकर बैरिकेडिंग तोड़ रहे हैं। किसानों को रोकने के लिए पुलिस आंसू गैस के गोले दाग रही है और पानी की बौछारें की जा रही हैं, लेकिन किसानों के इरादों के आगे पुलिस के इंतजाम नाकाफी नजर आ रहे हैं। इस बार आंदोलन में राकेश टिकैत समेत दो हज़ार बीस के वो तमाम चेहरे नदारद हैं जिन्होंने तब नेतृत्व किया था। दो हज़ार बीस में आंदोलन की अगुवाई करने वाले संयुक्त किसान मोर्चे में ही मतभेद पैदा हो गए हैं। इसके चलते एक धड़ा आंदोलन कर रहा है, वहीं दूसरे धड़े ने इससे दूरी बना रखी है। राकेश और नरेश टिकैत बंधुओं के नेतृत्व वाली भारतीय किसान यूनियन भी इससे अलग है। फिर इस आंदोलन का नेतृत्व कौन कर रहा है? इसका जवाब है Jagjit Singh Dallewal. Jagjit Singh Dallewal पंजाब में बीते कई सालों से किसानों की आवाज उठाते रहे हैं। उन्होंने दो हज़ार बाईस में लंबी भूख हड़ताल भी की थी। उनके नेतृत्व में ही करीब पचास किसान संगठनों ने दिल्ली कूच किया है। ये सभी किसान संगठन पंजाब में ही सक्रिय हैं। Jagjit Singh Dallewal का खुद एक किसान संगठन है जिसका नाम भारतीय किसान यूनियन सिद्धूपुर है, जो ये संगठन सिर्फ पंजाब में ही सक्रिय है। Jagjit Singh Dallewal सिख परिवार से आते हैं और उन्होंने अपने गांव के नाम को ही अपने नाम में जोड़ा है। फरीदकोट जिले में पड़ने वाले डल्लेवाल गांव के निवासी जगजीत सिंह लंबे अरसे से किसानों के मुद्दे पर एक्टिव हैं, लेकिन उनके संयुक्त किसान मोर्चे के उस धड़े से मतभेद है जिन्होंने दो हज़ार बाईस में चुनाव लड़ा था। कहा जाता है कि उस चुनाव के चलते ही किसान संगठनों में मतभेद पैदा हो गए थे। किसानों के एक वर्ग का कहना था कि हमें राजनीति में नहीं उतरना चाहिए था। किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने आंदोलन से दूरी बना रखी है। उन्होंने किसानों के दिल्ली कूच पर सवाल खड़े किए हैं। उनका आरोप है कि उन नेताओं को अलग रखा गया है जो पिछले आंदोलन में शामिल थे। गुरनाम ने कहा कि पिछली बार तय हुआ था कि जरूरत पड़ने पर आंदोलन दोबारा किया जाएगा। अब किसान फिर से प्रदर्शन करने जा रहे हैं तो उन्हें पहले किसान यूनियनों की बैठक बुलानी थी, हमसे परामर्श तक नहीं किया गया। संयुक्त किसान मोर्चा के नेता हन्नान मोल्ला ने कहा, ऑल इंडिया किसान सभा संयुक्त किसान मोर्चा का दल है, हम प्रदर्शन में शामिल नहीं है। संयुक्त किसान मोर्चा से कुछ दल अलग हो गए और ये आंदोलन उन्होंने बुलाया है। किसानों के दिल्ली कूच को रोकने के लिए हरियाणा सरकार ने पहले से ही इंतजाम कर लिए थे। पंजाब से लगने वाली सीमा को सील कर दिया गया था, धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई थी, लेकिन किसानों को रोकने में पुलिस को काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। किसानों को रोकने के लिए पुलिस ने आंसू गैस का इस्तेमाल किया। खास बात यह है कि इसके लिए ड्रोन का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। किसान देखते रह जा रहे हैं और अचानक भीड़ में आंसू गैस का गोला गिर पड़ता है। ड्रोन के इस इस्तेमाल का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।
बता दें, हरियाणा सरकार ने भी पंद्रह जिलों में धारा एक सौ चौवालीस के तहत पाबंदियां लागू की है, जिसके तहत पांच या उससे अधिक लोगों के एकत्रित होने और ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ किसी भी प्रकार के प्रदर्शन पर रोक है। दिल्ली की सीमाओं पर बहुस्तरीय अवरोधक, कंक्रीट के अवरोधक, लोहे की कीलों और कंटेनर की दीवारें लगाकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं।